Good morning everyone. I hope आप सभी ठीक होंगे। Daily Current Affairs के सेशन आप सभी फॉलो कर रहे होंगे। चार जनवरी 2023 का सेशन लेकर एक बार फिर मैं हिमांशु आप सभी के साथ उपस्थित हूँ। वीडियो को एंड तक देखा करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और लाइक करना भी ना भूलें, लाइक का बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। आइए चार जनवरी 2023 का ये सेशन हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे, ग्लोबल डाउनलोड स्पीड इंडेक्स में भारत का रैंक क्या है? What what is its rank of India in the global download speed index? तो करेक्ट आंसर है option D 105। Bharat global download speed index में आठ स्थान की छलांग लगाकर अक्टूबर में 113वें स्थान से नवंबर में 105वें स्थान पर पहुंच गया है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, सर्दियों के दौरान भारतीय बिजली बाजार से बिजली की खरीद के लिए किस देश ने पीटीसी इंडिया लिमिटेड के साथ समझौता किया है? तो यह है भूटान। भूटान ने सर्दियों के दौरान भारतीय बिजली बाजार से बिजली की खरीद के लिए पीटीसी इंडिया लिमिटेड के साथ एक समझौता किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद ग्रेडिंग में 3.85 अंक प्राप्त करने के बाद किस विश्वविद्यालय को ए ग्रेड प्राप्त हुआ है? तो ये है the Guru Nanak Dev university. Guru Nanak Dev विश्वविद्यालय अमृतसर ने राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद ग्रेडिंग में तीन पॉइंट पिचासी अंक प्राप्त करने के बाद ए ग्रेड प्राप्त किया है, जिससे यह ऐसा करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय बन गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस खिलाड़ी ने फीफा विश्व कप में सबसे अधिक प्रदर्शन के साथ पेशेवर फुटबॉल खिलाड़ी के रूप में रिकॉर्ड बनाया है? तो ये है लियोनल मेसी। स्टेटिस्टा की रिपोर्ट के अनुसार अर्जेंटीना के दिग्गज लियोनल मेसी ने अब फीफा विश्व कप में सबसे अधिक उपस्थिति वाले पेशेवर फुटबॉल खिलाड़ी के रूप में नए रिकॉर्ड धारक बन गए हैं। मेसी 1930 के बाद से सभी फीफा मेंस वर्ल्ड कप में 26 मैचों में दिखाई दिए हैं। लंबे समय तक यह रिकॉर्ड लोथर मैथोस के पास था। आपको बता दें कि मेसी अब फीफा जो विश्व कप हुआ था फुटबॉल का, उसके बाद रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने संन्यास ले लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रथम रोहिणी नैयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? Who was awarded the first Rohini Nayar prize for outstanding contribution to rural development? तो ये है सेथरी चेम संगतम। सेथरी चेम संगतम, ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है, को ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रथम रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनका नाम याद रखिएगा, सेथरी चेम संगतम।
अगला क्वेश्चन देखिए, किस कंपनी ने केरल खाद्य ब्रांड नीरापारा को खरीदने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये है विप्रो। विप्रो ने केरल खाद्य ब्रांड नीरापारा को खरीदने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सातवां क्वेश्चन है, किस देश के मार्टिन पावेल्स्की ने शीर्ष वरीयता प्राप्त शशि कुमार मुकुंद को हराकर मिस्र के शर्म अल शेख में पंद्रह हज़ार अमेरिकी डॉलर का आईटीएफ पुरुष पुरुष टेनिस टूर्नामेंट जीता? तो यह है पोलैंड। पोलैंड के मार्टिन पावेल्स्की ने शीर्ष वरीयता प्राप्त शशि कुमार मुकुंद को हराकर मिस्र के शर्म अल शेख में पंद्रह हज़ार अमेरिकी डॉलर का आईटीएफ पुरुष टेनिस टूर्नामेंट जीत लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी जो खबरों में है, ये किस खेल से संबंधित है? तो ये है बैडमिंटन। भारतीय पुरुष युगल जोड़ी सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने अपने बैडमिंटन करियर में करियर की सर्वश्रेष्ठ विश्व नंबर पाँच पर पहुँच गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, मौजूदा विश्व चैंपियन निखत किस खेल से संबंधित है? तो ये है बॉक्सिंग। भोपाल में राष्ट्रीय महिला मुक्केबाजी के पहले दिन मौजूदा विश्व चैंपियन निखत जरीन और विश्व चैंपियनशिप की कांस्य पदक विजेता सिमरनजीत कौर जीती। अगला क्वेश्चन देखिए, विन फ्यूचर स्पेशल प्राइज 2022 किसे मिला? तो ये हैं <clears throat> भारतीय वैज्ञानिक प्रोफेसर थलप्पिल प्रदीप को विन फ्यूचर स्पेशल प्राइज 2022 मिला है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने 21 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में किस ब्रांड के ग्रीन स्टील ब्रांड का अनावरण किया? तो इन्होंने किया है कल्याणी फेरेस्टा। इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने 21 दिसंबर 2022 को नई दिल्ली में भारत के पहले green steel brand Kalyani Ferresta का अनावरण किया। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गरीब परिवारों के लिए प्रतिवर्ष पाँच सौ रुपये में बारह गैस सिलेंडर देने की घोषणा की? तो आपको बता दें, राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं माननीय श्रीमान अशोक गहलोत जी, जिन्होंने पाँच सौ रुपये प्रति वर्ष की दर से बारह गैस सिलेंडर गरीब परिवारों को देने की घोषणा की है। अगला क्वेश्चन देखिए, दिसंबर 2022 में मॉन्ट्रियल में आयोजित संयुक्त राष्ट्र convention on biological diversity CBD में पार्टियों के किस सम्मेलन COP 15 ने Kunming Montreal global biodiversity framework GBF को अपनाया?
तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो है ऑप्शन ए फिफ्टींथ। दिसंबर 2022 में मॉन्ट्रियल में आयोजित संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के लिए पार्टियों के पंद्रहवें सम्मेलन ने Kunming Montreal global biodiversity framework GBF को अपनाया। जीबीएफ में जैव विविधता के नुकसान को दूर करने और 2030 तक प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र को बहाल करने के लिए चार लक्ष्य और तेईस लक्ष्य शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में से कौन सा सामाजिक प्रगति सूचकांक पर सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले राज्यों के रूप में नहीं उभरा है? तो यह है बिहार। पुडुचेरी, लक्षद्वीप और गोवा सामाजिक प्रगति सूचकांक पर सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले राज्यों के रूप में उभरे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए, पाणिनि संहिता का समाधान किसने किया? तो ये है ऋषि राजोपा। भारतीय भारतीय पीएचडी छात्र ऋषि राजपोपा ने पाणिनि कोड को हल कर लिया है। उन्होंने in Panini we trust discovering the algorithm for rule conflict resolution in the Ashtadhyayi शीर्षक के नाम से एक थीसिस जारी की है। नाम याद रखिएगा, ऋषि राजपोपा, भारतीय मूल के पीएचडी धारक। अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश ने सैन्य निर्माण के लिए 320 बिलियन अमेरिकी डॉलर की योजना का अनावरण किया? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ये सबसे बड़ी है, तो ये है जापान। युद्ध के बाद लंबे समय के प्रशांत दृष्टिकोण के प्रमुख बदलाव में जापान ने सैन्य निर्माण के लिए 320 बिलियन अमेरिकी डॉलर की योजना का अनावरण किया। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ये सबसे बड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा मनोनीत राज्यसभा सदस्य उपाध्यक्ष के पैनल में शामिल हुआ? तो ये है पीटी उषा। मनोनीत राज्यसभा सदस्य पीटी उषा उपसभापति के पैनल में शामिल हुई और राज्यसभा के इतिहास में पैनल में शामिल होने वाली पहली मनोनीत सदस्य बनी। अगला क्वेश्चन देखिए, किस शासन ने लड़कियों के लिए विश्वविद्यालय शिक्षा पर राष्ट्रव्यापी प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है? Which regime has ordered a nation wide ban on university education for girls? तो ये है तालिबान। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी की सतह पर लगभग सभी पानी को ट्रैक करने के लिए किसने नवीनतम सतही जल और महासागर स्थलाकृति अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? तो ये है नासा। नासा ने पृथ्वी की सतह पर लगभग सभी पानी को ट्रैक करने के लिए नवीनतम सतही जल और महासागर स्थलाकृति अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है। इसे कैलिफोर्निया के वेंडेनबर्ग स्पेस फोर्स बेस में space launch complex four E से स्पेस एक्स रॉकेट के ऊपर लॉन्च किया गया है। आखिरी क्वेश्चन है इस सेशन का, देखिए, A S W S W C project का पहला जहाज कौन सा है जिसे 20 दिसंबर 2022 को कट्टुपल्ली चेन्नई में Garden Reach Ship Builders and Engineer G R S C द्वारा भारतीय नौसेना के लिए लॉन्च किया गया था?
तो ये है I N S Arnala. A S W S W C project का पहला जहाज़ I N S Arnala 20 दिसंबर 2022 को भारतीय नौसेना के लिए Garden Reach Ship Builders and Engineer G R S C द्वारा कुट्टूपल्ली चेन्नई में लॉन्च किया गया था। आई होप आपको आज का ये 4 जनवरी 2023 का सेशन बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्रिप्शन ले लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें। Thank you very much guys. इसी तरह कल फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ध्यान रखें, तैयारी जोर शोर से करते रहें। Thank you very much.